नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
10 अप्रैल को Jharkhand बंद का आदिवासी सेंगेल ने किया समर्थन। पूर्व सांसद एवं आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष साल खान मुर्मू ने कहा है कि Jharkhand सरकार अविलंब संविधान सम्मत नियोजन नीति लागू करे या प्रखंडवार नियोजन नीति लागू हो। उन्होंने कहा है कि टाल मटोल का रवैया और झुनझुना थमाने वाली कार्रवाई बंद हो। नियोजन नीति को साल खान ने गंभीर मुद्दा बताया है। उन्होंने कहा है कि 10 अप्रैल के दिन युवाओं ने Jharkhand बंद की घोषणा की, जो Jharkhand के युवाओं के हित में है। साल खान ने कहा है कि आदिवासी सेंगेल अभियान इस बंद का समर्थन करेगा। साथ ही तमाम आदिवासी मूलवासी संगठनों से अपील करते हुए कहा है कि इस बंद को जनबंदी का स्वरूप देते हुए खुलकर समर्थन करे, अन्यथा Jharkhand प्रदेश निर्माण और Hemant सरकार के चलने का कोई औचित्य नहीं है। यहाँ बता दें कि आदिवासी सेंगेल अभियान, अखिल भारतीय कुशवाहा महासभा और Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने 20 मार्च को बोकारो बिरसा आश्रम में आदिवासी बचाओ अभियान के बैनर तले जनसभा की थी, जिसमें 10 अप्रैल 2023 को सभी प्रखंडों में प्रखंडवार नियोजन नीति लागू करो की मांग को लेकर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन का फैसला लिया था, लेकिन बाद इसे नियोजन के लिए Jharkhand बंद कार्यक्रम के रूप में परिवर्तित कर दिया गया है। साहेबगंज में इंटरनेट सेवा बंद, हनुमान जी की मूर्ति क्षतिग्रस्त का मामला। Jharkhand में संथाल परगना के साहेबगंज में कुछ असामाजिक तत्वों ने बजरंग बली की प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया है, जिसके बाद साहेबगंज में हिंसा भड़क उठी। लोगों ने एनएच अस्सी को तीन घंटे तक जाम कर दिया। शहर में जमकर पथराव किया गया। एक धार्मिक स्थल को भी आग के हवाले कर दिया। उसके बावजूद दो लोगों के साथ मारपीट की गई। स्थिति तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में है। भारी संख्या में सुरक्षा बलों को तैनात कर दिया गया है। डीसीएसपी ने खुद फ्लैग मार्च किया है। दिन में करीब सवा एक बजे उपायुक्त के निर्देश पर इंटरनेट सेवा बंद करा दी गई। सोमवार को सुबह साहेबगंज नगर थाना क्षेत्र के पटेल चौक के पास स्थित बजरंगबली की प्रतिमा के क्षतिग्रस्त होने की सूचना मिलते ही विश्व हिंदू परिषद के सदस्यों ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया। दोषियों की गिरफ्तारी की मांग करने लगे। देखते ही देखते पूरे इलाके में तनाव व्याप्त हो गया। लोगों ने पथराव शुरू कर दिया। चतरा में पुलिस नक्सली मुठभेड़ में पांच इनामी नक्सली ढेर। Jharkhand में पुलिस और सुरक्षा बलों ने मिलकर प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के 25 लाख के इनामी नक्सली समेत पांच माओवादी को मार गिराया, ऐसी सूचना आ रही है। बताया गया है कि मुठभेड़ चतरा पलामू सीमा पर हुई है। नियमित गश्त पर गए सुरक्षा बलों के जवानों पर माओवादियों ने गोली चलाई। सुरक्षा बलों ने भी जवाबी कार्रवाई की। दोनों ओर से जमकर गोलीबारी हुई। खबर है कि मुठभेड़ में गौतम पासवान समेत पांच नक्सली मारे गए हैं। बता दें, सुरक्षा बलों ने पलामू चतरा सीमा पर लावालौंग थाना क्षेत्र में माओवादियों के खिलाफ अभियान शुरू किया था।
इस अभियान में सीआरपीएफ 190 बटालियन, कोबरा बटालियन, जैप, आईआरबी के साथ साथ पलामू और चतरा के जिला बल को लगाया गया था। एंटी नक्सल अभियान के दौरान लवालौंग थाना क्षेत्र में सुरक्षा बलों ने पाँच माओवादियों को मार गिराया है। मुठभेड़ में मारा गया गौतम पासवान भाकपा माओवादी का स्पेशल एरिया कमेटी सदस्य था। Jharkhand में पहली बार तीन लाख बीस हजार यूनिट खून संग्रहित। Jharkhand में पहली बार तीन लाख बीस हजार दो सौ चौरानवे यूनिट खून का संग्रहण हुआ है। Jharkhand राज्य एड्स नियंत्रण समिति जे सेक्स ने इसकी पुष्टि की है। जे सेक्स के अनुसार हर साल राज्य में साढ़े तीन लाख यूनिट खून की जरूरत होती है, लेकिन अब तक राज्य लक्ष्य के इतने करीब नहीं पहुंच पाया था। बता दें, हर साल डेढ़ लाख से एक लाख पचहत्तर हजार यूनिट खून कम संग्रहित हो पाता था। हालांकि इस साल लक्ष्य से उनतीस हज़ार सात सौ छः यूनिट खून कम संग्रहित हुआ है। जे सेक्स के आंकड़ों के मुताबिक वर्ष 2020-21 में दो लाख अठारह हज़ार एक सौ चौवन यूनिट और वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में दो लाख संतावन हज़ार आठ सौ अठहत्तर यूनिट खून संग्रहित हुआ था। वहीं वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में तीन लाख बीस हज़ार दो सौ चौरानवे यूनिट खून संग्रहित किया गया। यह सफलता ब्लड बैंकों द्वारा सामाजिक संस्थाओं के साथ गठजोड़ कर ज़्यादा से ज़्यादा रक्तदान शिविर आयोजित करने के कारण संभव हुआ है। संजय तिवारी ने ईडी कोर्ट में किया सरेंडर। 100 करोड़ रुपए से जुड़ी सरकारी पैसे की फर्जी हस्तांतरण के मामले में आरोपी संजय तिवारी ने सोमवार की सुबह Ranchi के सिविल कोर्ट परिसर स्थित पीएमएलए कोर्ट में सरेंडर कर दिया। मिड डे मील योजना में 100 करोड़ रुपए के फर्जी हस्तांतरण से जुड़े मामले में से उसे 25 मार्च तक कोर्ट में सरेंडर करना था, लेकिन सरेंडर से बचने के लिए कोर्ट को गलत जानकारी दी, फिर फरार हो गया, जिसके बाद उसके खिलाफ 31 मार्च को वारंट जारी हुआ था। वहीं संजय तिवारी पर रिम्स की तरफ से भी बरियातू थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी, जिसमें उस पर रिम्स की फर्जी कोविड रिपोर्ट कोर्ट में जमा कराने का आरोप है। एफआईआर दर्ज होने के बाद संजय तिवारी को पुलिस गिरफ्तारी करने के लिए ढूंढने लगी थी। वारंट जारी होने के बाद से संजय तिवारी फरार चल रहा था। पुलिस और ईडी दोनों ही लगातार दबिश बनाई हुई थी। कांग्रेस का जय भारत सत्याग्रह आंदोलन आज से। राहुल गांधी को पहले सजा और फिर उनकी सदस्यता खत्म होने को लेकर कांग्रेस कार्यकर्ताओं में काफ़ी आक्रोश है। देश भर में पार्टी द्वारा इसका विरोध हो रहा है। जगह जगह आंदोलन किए जा रहे हैं। Jharkhand में भी इसे लेकर आक्रोश चरम पर है। राहुल गांधी के समर्थक में आज से प्रदेश में कांग्रेस जय भारत सत्याग्रह आंदोलन चलाएगी। जय भारत सत्याग्रह आंदोलन के जरिए कांग्रेस कार्यकर्ता हर गांव और पंचायत तक पहुंचेंगे। वो लोगों को राहुल गांधी के साथ हुए अन्याय के बारे में बताएंगे। साथ ही बताएंगे कि केंद्र सरकार किस तरह से देश में लोकतंत्र की आवाज़ को दबाने में लगी हुई है। जामताड़ा में मधुमक्खियों की हमला से 10 लोग घायल। Jharkhand के जामताड़ा में एक अनोखी घटना घटी है। यहां काली पूजा कार्यक्रम के दौरान मधुमक्खियों के हमले में 10 लोग घायल हो गए हैं। इनमें से तीन की हालात गंभीर बनी हुई है। घटना की वीडियो भी सामने आया है। बता दें, वीडियो में देखा जा सकता है कि महिलाएं गीत गा रही है और आसपास हजारों की संख्या में मधुमक्खियां भिनभिना रही हैं। इस दौरान महिलाओं ने सिर और चेहरे को साड़ी से ढक रखा है।
हालांकि महिलाओं द्वारा साड़ी से चेहरा ढकने या ये नुस्खा काम नहीं आया। मधुमक्खियों का हमला इतना तेज था कि लोगों को नदी और तालाब में कूदकर जान बचानी पड़ी। इसके बावजूद मधुमक्खियों के हमले में 10 लोग घायल हो गए हैं, जिनमें से तीन की स्थिति गंभीर है। गंभीर रूप से घायल किशोर राय, मनोज राय और बास्की राय का निजी नर्सिंग होम में इलाज चल रहा है। Jharkhand में सोलह पॉइंट छः आठ प्रतिशत छात्रों की जानकारी ई विद्यावाहिनी पर। राज्य भर के मात्र सोलह पॉइंट छः आठ प्रतिशत स्कूली बच्चों की जानकारी ही यू डैश प्लस और ई विद्यावाहिनी पोर्टल में दी गई है। इकतीस मार्च तक सभी स्कूलों को पोर्टल में डाटा अपलोड करने का काम पूरा करने का निर्देश था। बता दें, प्रदेश के अंठावन लाख तिरासी हज़ार दो सौ संतानवे विद्यार्थियों का डाटा अपलोड किया जाना था, जिसमें से नौ लाख इक्यासी हज़ार अड़सठ बच्चों का डाटा ही पूरा भरा गया है। छात्रों का डाटा भरने के मामले में सबसे बेहतर प्रदर्शन सिमडेगा जिले का है। यहाँ बयालीस पॉइंट सात दो प्रतिशत बच्चों का डाटा सफलतापूर्वक अपलोड कर दिया गया। वहीं गुमला में उनचालीस पॉइंट एक आठ प्रतिशत और गिरिडीह में अट्ठाईस पॉइंट नौ छः प्रतिशत के साथ दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। वहीं सबसे खराब स्थिति हजारीबाग, जामताड़ा और रांची की है। हजारीबाग में मात्र तीन पॉइंट एक आठ और जामताड़ा में तीन पॉइंट दो पाँच और रांची में चार पॉइंट आठ पाँच प्रतिशत विद्यार्थियों की जानकारी अपलोड की गई है। पोक्सो क्या है, जानेंगे सरकारी स्कूलों के बच्चे। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के छठी से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को अब उनके अधिकार और सुरक्षा से जुड़ी जानकारी भी दी जाएगी। उन्हें बाल यौन शोषण संरक्षण अधिनियम 2012 पोक्सो एक्ट से संबंधित जानकारी दी जाएगी। विद्यालय में चल रहे हेल्थ एंड वेलनेस कार्यक्रम के तहत संचालित कक्षा के दौरान पोक्सो एक्ट पढ़ाया जाएगा। कुछ स्कूलों में इसकी पढ़ाई शुरू भी करा दी गई है। नए सत्र से सभी स्कूलों में इसकी कक्षाएं अनिवार्य रूप से संचालित होगी। बता दें, Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के सहायक निदेशक सह नोडल कार्यक्रम अधिकारी के सहायक निदेशक बांके बिहारी सिंह ने बताया है कि भारत सरकार की ओर से भेजे गए दिशा निर्देश पर इसकी पढ़ाई की कार्य योजना बनाई है। ताइक्वांडो खिलाड़ियों ने हजारीबाग का बढ़ाया मान। ताइक्वांडो खिलाड़ियों ने देश स्तर पर Jharkhand और हजारीबाग का मान बढ़ाया है। हजारीबाग के खिलाड़ियों ने पाँच गोल्ड मेडल जीता है। दरअसल कोटा विश्वविद्यालय राजस्थान में 28 से 31 मार्च तक छत्तीसवें राष्ट्रीय सब जूनियर और पाँचवें राष्ट्रीय कैडेट ताइक्वांडो प्रतियोगिता आयोजित की गई थी, जिसमें हजारीबाग के 12 चयनित खिलाड़ियों ने भाग लिया था। इस प्रतियोगिता में सब जूनियर वर्ग में उदित किशोर अंडर 50 किलोग्राम और विश्वजीत राज सिंह अंडर 44 किलोग्राम में स्वर्ण पदक जीता था। वहीं कैडेट वर्ग में सलोनी नयन शर्मा अंडर सैंतीस किलोग्राम में गोल्ड मेडल प्राप्त कर जिले और राज्य का नाम रोशन किया है। राज्य सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक मंगलवार को सीएम करेंगे अध्यक्षता। 4 अप्रैल को प्रस्तावित सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक की अध्यक्षता खुद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन करेंगे। परिवहन विभाग के अधिकारियों की ओर से पत्र जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि 18 फरवरी 2021 को राज्य सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक हुई थी। सड़क सुरक्षा से संबंधित अन्य बैठकों में लिए गए निर्णय को लागू करने की अनुमति दी जाए।
यहाँ बता दें कि सीएम की अध्यक्षता में होने वाली बैठक सड़क दुर्घटना रोकने व लोगों को जागरूक करने पर चर्चा होगी। बैठक में विशेष तौर पर गोल्डन आवर पर रणनीति तय की जाएगी। चूँकि दुर्घटना के बाद का पहला घंटा नाजुक होता है, यदि उस वक्त की सही व सटीक इस्तेमाल किया जाए तो घायल की जान बचाई जा सकती है। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल को बड़ा झटका। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के डिस्चार्ज पिटीशन पर फैसला आ गया है। ईडी की विशेष कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए पूजा के डिस्चार्ज पिटीशन को खारिज कर दिया। डिस्चार्ज याचिका खारिज होने से पूजा सिंघल को बड़ा झटका लगा है। अब अदालत पूजा सिंघल के खिलाफ आरोप गठन की प्रक्रिया शुरू कर सकता है। ईडी कोर्ट के विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा ने मनरेगा घोटाला मामले में पूजा सिंघल और ईडी के पक्ष को सुना था। दोनों पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। पूजा सिंघल की तरफ से अधिवक्ता विश्वजीत मुखर्जी और विक्रांत सिंह ने रखा था। वहीं ईडी के तरफ से अधिवक्ता अतीश कुमार ने दलीलें पेश की थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.